नमस्कार, मैं एन ज्योतिर्मयी टीजीटी हिंदी परगी। मैं आपके सामने एक विषय लेके आई हूँ। विषय में जाने से पहले मैं आपको एक कहानी बताना चाहती हूँ। गोलू के घर में एक चूहा था। वो चूहा बहुत छोटा था मगर सारे घर में दौड़ चलता था। वो गोलू के पुस्तक और कपड़े भी कुतर दिए थे। गोलू की माँ जो खाना बनाती थी और बिना ढके रख देती, वो उसे भी चाट कर जाता था। वो खा पी कर बहुत बड़ा हो गया था। एक दिन गोलू के मम्मी ने बोतल में शरबत बनाकर रख दी। वो खा पी कर बहुत बड़ा हो गया था। एक दिन गोलू के मम्मी ने शरबत बनाकर बोतल में रख दी। शरारती मोली की नज़र उस बोतल पर पड़ गई और उसको वह पीना था। वो कई तरकीब लगाकर थक गया था। वो एक बार बोतल के पास जाकर उस पर चढ़कर ढक्कन खोलने में सफल हो जाता। तो अब वह अपना मुंह घुसाने का कोशिश करती है, लेकिन मुंह नहीं घुसता क्योंकि बॉटल का मुंह तो छोटा है तो मुंह नहीं घुसता। तो तभी उसे एक आइडिया आया। वे अपना पूंछ उठाया और बॉटल में डाल दी। बोतल में शरबत के कारण पूंछ गीली हो जाती है और वह पूंछ को चाट चाट कर अपना पेट भर लेता है और जाके गोलू के तकिए के नीचे बने अपने बिस्तर पर आराम करने लगता है। तो बच्चों, कहानी कैसी है? तो इस कहानी का सीख क्या है? कोशिश करने से कठिन कार्य भी सफल बन जाता है। कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। तो बच्चों, यह शब्द देखिए, घर, गोलू, बोतल, चूहा, शरबत, ये सभी क्या है बच्चों? ये सभी नाम है। नाम का बोध करा रहे हैं। तो नाम का बोध करने वाले शब्दों को हम संज्ञा कहते हैं। तो आज हमारा विषय है संज्ञा। संज्ञा को जानने से पहले हम शब्द भेद के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। तो क्यों ना हम शब्द भेद के बारे में जानेंगे। तो चलिए, दो या अधिक वर्णों के मेल से कुछ अर्थ निकलता है, उसे हम शब्द कहते हैं। वही शब्द जब वाक्य में प्रयोग होते हैं उसे हम पद कहते हैं। प्रयोग के आधार पर शब्द भेद आठ प्रकार के होते हैं: संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया।
और संज्ञा देखिए, किसी भी वस्तु, व्यक्ति या जाति या भाव के नामों को संज्ञा कहते हैं। उदाहरण के लिए देखिए, पुस्तक, राम, कलम, मेज, कुर्सी, पंखा, केला आदि। सर्वनाम। सर्वनाम यानी नाम के बदले आने वाले शब्द को हम सर्वनाम कहते हैं। उदाहरण देखिए, मैं, हम, तुम, आप, यह, वह, ये, वे आदि। विशेषण। संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को हम विशेषण कहते हैं। उदाहरण के लिए नया, पुराना, लंबा, चौड़ा, लाल, पीला आदि। क्रिया। काम के बोध करने वाले शब्दों को हम क्रिया कहते हैं। उदाहरण के लिए पढ़ना, लिखना, हंसना, देखना आदि। क्रिया विशेषण। क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्दों को हम क्रिया विशेषण कहते हैं। उदाहरण देखिए, परसों, यहाँ, वहाँ, बहुत, अधिक आदि। समुच्चय बोधक। दो शब्दों या दो वाक्यों को एक दूसरे से जोड़ने वाले शब्दों को हम समुच्चय बोधक कहते हैं। उदाहरण देखिए, और, तदा, किंतु, इसलिए आदि। संबंध बोधक। जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम के साथ आते हुए अपना संबंध वाक्य के अन्य शब्दों से प्रकट करते हैं, उन शब्दों को हम संबोध संबंध बोधक शब्द कहते हैं। उदाहरण के लिए देखिए, के पास, के सामने, के नीचे आदि। और आखिरकार है विस्मयादि बोधक। ये जो अव्यय शब्द है जो विस्मय, हर्ष, घृणा आदि मन के भाव को प्रकट करते हैं। उदाहरण देखिए बच्चों, अरे, हे राम, हाय, शाबाश आदि। तो बच्चों, इन उपयुक्त आठ प्रकार के शब्दों को विकार की दृष्टि से दो भागों में बांटा जा सकता है, विकारी शब्द और अविकारी शब्द। विकारी शब्द क्या है? शब्द वाक्यों में प्रयोग होकर लिंग, वचन या कारक के कारण बदलते हैं तो वे विकारी शब्द कहलाते हैं। जो शब्द लिंग, वचन या कारक के कारण बदलते हैं, लिंग यानी जेंडर, वचन, वचन यानी नंबर। तो जो शब्द लिंग, वचन या कारक के कारण बदलते हैं उन शब्दों को हम विकारी शब्द कहलाते हैं। उसमें चार प्रकार है। पहला है संज्ञा, उसे हम अंग्रेजी में नाउन कहते हैं, सर्वनाम, प्रोनाउन, विशेषण, एडजेक्टिव, क्रिया, वर्ब।
अविकारी शब्द। कुछ शब्द वाक्य में प्रयोग होकर भी लिंग, वचन या कारक के कारण नहीं बदलते हैं तो वे अविकारी शब्द कहलाते हैं। जो शब्द लिंग, वचन या कारक के कारण नहीं बदलते हैं उन्हें हम अविकारी शब्द कहते हैं। इन्हें अव्यय शब्द भी कहते हैं। अविकारी शब्द चार प्रकार के हैं। क्या है बच्चों? चार प्रकार के हैं। क्रिया विशेषण, एडवर्ब, समुच्चय बोधक कंजक्शन, संबंध बोधक प्रीपोजिशन और विस्मयादि बोधक इंटरजेक्शन। तो बच्चों, आज हम विकारी शब्द के अंतर्गत संज्ञा के बारे में जानेंगे। इस पाठ का उद्देश्य क्या है? इस पाठ में अंत तक आप नाम वाले शब्दों का संदर्भित उपयोग कर सकेंगे और उन्हें प्रकार के आधार पर प्रकार के आधार पर वर्गीकृत कर सकेंगे। तो चलिए नीचे दिए गए वाक्य और चित्रों के द्वारा हम संज्ञा के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करेंगे। संज्ञा संज्ञा की परिभाषा देखिए। किसी भी व्यक्ति, वस्तु, जाति, भाव या स्थान के नामों को संज्ञा कहते हैं। किसी भी व्यक्ति यानी व्यक्ति के नाम, जैसे महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू आदि। वस्तु वस्तु के नाम यानी किताब, मेज, पुस्तक आदि। जाति जाति यानी पशु, पक्षी, मनुष्य आदि। भाव भाव यानी खुशी, क्रोध, दुख आदि। या स्थान के नाम, स्थान यानी हैदराबाद, विकाराबाद, परगी आदि। जो जो शब्द किसी भी व्यक्ति, वस्तु, जाति, भाव या स्थान के नामों को संज्ञा कहते हैं। देखिए, भारत भारत एक स्थान का नाम है। मनुष्य जाति का नाम है। किताब और मेज वस्तु के नाम है। उदाहरण देखिए, खेतों में किसान काम कर रहे थे, पशु चर रहे थे, गांव की हरियाली देखने लायक थी। बातों बातों में घर आ गया। रानी और रमेश दादी जी से मिले। दादी जी ने बहुत लाड प्यार किया। सवेरे दोनों दूध पीकर दादाजी के साथ गांव घूमने निकले। तो बच्चों देखिए, खेतों में किसान काम कर रहे थे, खेतों में किसान काम कर रहे थे, पशु चर रहे थे, पशु घास खा रहे थे। गांव की हरियाली देखने लायक थी। हरियाली यानी ग्रीनरी। बातों बातों में घर आ गया। रानी और रमेश दादी जी से मिले। दादी जी ने बहुत लाड प्यार किया। सवेरे दोनों दूध पीकर दादाजी के साथ गांव घूमने निकले। तो ऊपर दिए गए अनुच्छेद में पशु, गांव, हरियाली, रानी, रमेश और दो शब्द किसी व्यक्ति, प्राणी, वस्तु, स्थान अथवा भाव का बोध कराते हैं। ऐसे शब्दों को हम संज्ञा शब्द कहते हैं।
दूसरा उदाहरण देखिए बच्चों, लड़का खेलता है, लड़का खेलता है, राम पढ़ता है, सुख दुख आते जाते हैं, सेना देश की रक्षा करती है, स्वच्छ जल पीना चाहिए। इन वाक्यों में लड़का, राम, सुख दुख, जल और सेना शब्द किसी जाति, व्यक्ति अथवा भाव का बोध कराते हैं। ऐसे शब्दों को हम संज्ञा शब्द कहते हैं। संज्ञा के भेद। देखिए बच्चों, संज्ञा के पांच भेद हैं और ज्ञा शब्द को ध्यान से देखिए, वह कैसा है? वह पांच संख्या जैसे ही है ना। तो ज्ञा शब्द को देखते ही आपको संज्ञा के पांच भेद याद आना है। तो देखिए, संज्ञा शब्द कितने प्रकार के हैं? पांच। व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा, समुदाय या समूहवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा। तो मैं आपको एक बता, बात बताना चाहती हूँ। सवेरे मैं कक्षा के लिए जब तैयार हो रही थी, एक व्यक्ति आया था और आकर कहने लगा, मैं भी एक व्यक्ति हूँ, मेरा भी एक जाति है, मुझ में अनेक भाव है, हम समूह में रहते हैं और खाना खाकर पानी पीकर सोते हैं। तो बच्चों, व्यक्ति ने मुझसे क्या कहा? मैं भी एक व्यक्ति हूँ, मेरा भी एक जाति है, मुझ में अनेक भाव है, हम समूह में रहते हैं और खाना खाकर पानी पीकर सोते हैं। तो बच्चों, संज्ञा के कितने भेद हैं? पांच भेद हैं। और व्यक्ति ने मुझसे क्या कहा? मैं भी एक व्यक्ति हूँ से बन गया व्यक्तिवाचक संज्ञा। हम हम मुझ, मेरा भी एक जाति है से बन गया जातिवाचक संज्ञा। मुझ में अनेक भाव है से बन गया भाववाचक संज्ञा। और हम समूह में रहते हैं से बन गया समूहवाचक संज्ञा। और हम खाना खाकर पानी पीकर सोते हैं से हो गया द्रव्यवाचक संज्ञा। तो बच्चों, संज्ञा के कितने भेद हैं? पांच भेद हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा, समुदाय या समूहवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा। ये किसके भेद है बच्चों? संज्ञा के भेद हैं। तो आप यह बात को याद करके यह संज्ञा के भेद को रटना नहीं, ऐसे ही सीख लेना है। तो पहला भेद देखिए, व्यक्तिवाचक संज्ञा। जिस शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु या स्थान के नाम का बोध हो उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जिस शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, विशेष वस्तु या स्थान के नाम का बोध हो उसे हम व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। देखिए उदाहरण के लिए अमिताभ बच्चन, ये बॉलीवुड के सबसे सबसे प्रिय अभिनेता हैं। ये हमने हिंदी साहित्यकार हरिवंश राय जी के पुत्र है। और दूसरा देखिए सचिन तेंदुलकर, ये भी एक विशेष व्यक्ति है और वे प्रमुख बल्लेबाजियों में से एक है। इंडिया गेट, ये विशेष स्थान का नाम है। चार मीनार, ये भी एक विशेष स्थान का नाम है और ये हमारी हैदराबाद की शान है। दूसरा उदाहरण देखिए बच्चों, रामायण। रामायण एक पुस्तक का नाम है, तो ये विशेष नाम है रामायण, तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा बन गया। दूसरा देखिए महात्मा गांधी, ये भी एक विशेष व्यक्ति है और जाति पिता है, हमें इसे इन्हें फादर ऑफ the nation भी कहते हैं और ये विशेष व्यक्ति है। लाल किला, यह विशेष स्थान का नाम है। लता, लता क्या है बच्चों? एक लड़की का नाम है। लड़की का नाम क्या है? लता है, यानी इस एक लड़की का विशेष नाम है वो है लता, तो ये बन गया व्यक्तिवाचक संज्ञा। और उदाहरण देखिए, राम स्कूल जाता है, राम स्कूल जाता है। ताजमहल सात अजूबों में से एक है। तो राम स्कूल जाता है शब्द में राम कौन है? एक लड़का है। लड़का का नाम क्या है? राम है, तो ये विशेष नाम है, इसलिए राम व्यक्तिवाचक संज्ञा है। ताजमहल सात अजूबों में से एक है। ताजमहल एक विशेष स्थान का नाम है। और जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे, प्रथम प्रधानमंत्री थे और जवाहरलाल नेहरू एक विशेष व्यक्ति का नाम है। शिमला एक पर्यटन स्थल है। शिमला एक पर्यटन स्थल है। शिमला शब्द से एक विशेष स्थान या जगह का बोध होता है, इसलिए ये व्यक्तिवाचक संज्ञा है। देखिए, इन वाक्यों में राम, ताजमहल, शिमला और जवाहरलाल नेहरू व्यक्तिवाचक संज्ञा शब्द है, क्योंकि ये शब्द विशेष व्यक्ति, स्थान व वस्तु के बोधक है। जातिवाचक संज्ञा, जिस शब्द से किसी प्राणी या वस्तु की समस्त जाति का बोध होता है उन शब्दों को जातिवाचक संज्ञा शब्द कहते हैं। जिस शब्दों से किसी प्राणी या वस्तु की समस्त जाति का बोध होता है उन्हें क्या कहते हैं? जातिवाचक संज्ञा शब्द कहते हैं। उदाहरण के लिए देखिए, वृक्ष। वृक्ष शब्द से कई प्रकार के वृक्ष बोध होता है और इस धरती पर करोड़ों वृक्ष हैं, तो ये वृक्ष जातिवाचक संज्ञा है। पक्षी। पक्षी एक प्राणी है और पक्षी शब्द से विविध प्रकार के प्राणी और प्राणी जा, और पक्षी जाति का बोध होता है, इसलिए पक्षी जातिवाचक संज्ञा है। मनुष्य। मनुष्य शब्द से इस संसार के सारी मनुष्य जाति का बोध होता है, इसलिए मनुष्य जातिवाचक संज्ञा शब्द है।
फूल, फूल शब्द से हमें कई प्रकार के फूल याद आए, याद आते हैं, जैसे बोलिए बच्चों, गुलाब आदि। और विद्यालय, यह विद्यालय शब्द एक विशेष नाम नहीं दिया गया है, केवल विद्यालय दिया गया है। इसके अंतर्गत कई प्रकार के विद्यालय आ सकते हैं, इसलिए विद्यालय जातिवाचक संज्ञा शब्द है। पुस्तक, ये पुस्तक शब्द पूरी पुस्तक जाति का बोध कराता है। जानवर, जानवर शब्द से कई प्रकार के पशु याद आते हैं, जैसे हाथी, शेर, बाघ और बंदर आदि। जातिवाचक संज्ञा के उदाहरण देखिए। पेड़ पर पक्षी बैठे हैं, पेड़ पर पक्षी बैठे हैं। पेड़, पेड़ शब्द से छोटे, बड़ी और कई प्रकार के पेड़ का बोध होता है। पक्षी, पक्षी शब्द से कई प्रकार के पक्षी और पक्षी जाति का बोध होता है। शेर जंगल का राजा है, शेर शब्द से शेर जाति का बोध होता है। गाय एक उपयोगी पशु है, गाय एक बहुत ही उपयोगी पशु है। देखिए बच्चों, गाय शब्द से पहाड़ी, देशी, विदेशी और सारी संपूर्ण गाय जाति, संपूर्ण जाति का बोध होता है। इसलिए ये शेर, पक्षी और गाय जातिवाचक संज्ञा शब्द हैं, क्योंकि ये अपनी संपूर्ण जाति का बोध करवा रहे हैं। दूसरा है देखिए भाववाचक संज्ञा। जो शब्द किसी चीज या पदार्थ की अवस्था, दशा या भाव की बोध कराते हैं, उन शब्दों को भाववाचक संज्ञा शब्द कहते हैं। जो शब्द किसी चीज या पदार्थ की अवस्था, दशा या भाव का बोध कराते हैं, उन शब्दों को भाववाचक संज्ञा शब्द कहते हैं। जैसे देखिए, खुशी, क्रोध, दुख इत्यादि। खुशी, क्रोध, दुख इत्यादि। उदाहरण के लिए देखिए, दुख। दुख शब्द से किसी व्यक्ति के मन के भाव का बोध होता है। दशा, भूख, प्यासा, गरीबी इत्यादि। गरीबी शब्द से गरीब होने की भाव बोध होता है, गरीब होने का भाव का बोध होता है। अवस्था, बचपन, जवानी, बूढ़ापा इत्यादि। बचपन शब्द से बच्चा होने की भाव का बोध होता है और बूढ़ापा शब्द से बूढ़ा होने की भाव का बोध होता है। जवानी शब्द से नौजवान होने की भाव का बोध होता है। गुण देखिए, मिठास, सुंदरता, कोमलता, कठोरता इत्यादि। मिठास से मीठा होने का गुण का बोध होता है, सुंदरता से सुंदर होने का भाव का बोध होता है।
और ये कौन है बच्चों? हाँ, सुभाष चंद्र बोस। इनका प्रमुख नारा क्या है? जय हिंद। और तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। आज़ादी शब्द से आज़ाद होने का भाव व्यक्त हो रहा है। आज़ादी यानी फ्रीडम। आज़ादी शब्द से आज़ाद होने का भाव व्यक्त हो रहा है, अतः आज़ादी एक भाववाचक संज्ञा है। और दूसरा देखिए बच्चों, ज़्यादा दौड़ने से मुझ में मुझ में थकान हो जाती है। ज़्यादा दौड़ने से मुझे थकान हो जाती है। ऊपर दिए गए वाक्य में थकान से थकने का भाव व्यक्त हो रहा है, इसलिए ये भाववाचक संज्ञा शब्द है। और ये भाववाचक संज्ञा शब्द देखा या सुना नहीं जाता, इसे केवल हम महसूस कर सकते हैं, यानी अनुभव किया जाता है। देखिए बच्चों, भाववाचक संज्ञा पांच प्रकार के शब्दों से बनती है। पहला देखिए, जातिवाचक संज्ञा से। लड़का से लड़कपन, पशु से पशुता, बूढ़ा से बुढ़ापा, मानव से मानवता, बच्चा से बचपन। सर्वनाम से अपना से अपनापन, सर्व से सर्वस्व, पराया से परायापन, अहम से अहंकार, आप से आपा। और विशेषण से भाववाचक संज्ञा, महान से महानता, कमजोर से कमजोरी, वीर से वीरता, सफेद से सफेदी, कठोर से कठोरता। पढ़ना से पढ़ाई, सजना से सजावट, ये क्रिया क्रिया से भाववाचक संज्ञा है। पढ़ना से पढ़ाई, सजना से सजावट, लिखना से लिखाई, बचना से बचाव और उड़ना से उड़ान है। और अव्यय से भाववाचक संज्ञा, तेज से तेजी, शीघ्र से शीघ्रता, वाहवाह से वाहवाही। समूहवाचक या समुदायवाचक संज्ञा, जिन संज्ञा शब्दों से किसी भी व्यक्ति या वस्तु के समूह का बोध होता है, जिन संज्ञा शब्दों से किसी व्यक्ति या वस्तु के समूह का बोध होता है, उन शब्दों को समूहवाचक या समुदायवाचक संज्ञा कहते हैं। उदाहरण के लिए देखिए, सेना। सेना सेना में कई सैनिक होते हैं, तो ये समूहवाचक शब्द है। परिवार, परिवार में अनेक सदस्य होते हैं, जैसे माता पिता, दादा दादी, नानी नानी, भाई बहन आदि। सभा, सभा यानी असेंबली या मीटिंग, यह व्यक्तियों का समूह है।
कक्षा। कक्षा शब्द से विद्यार्थियों का एक समूह का बोध होता है और भीड़ शब्द, भीड़ यानी क्राउड है, यह व्यक्तियों का समूह है। गुच्छा यानी बंच, एक ही प्रकार की वस्तुओं को एक जगह रखना ही गुच्छा शब्द का अर्थ है, यानी बंच है। मेला, कई प्रकार के मनोरंजन का आयोजन की जाती है मेला में। और झुंड यानी पशुओं का समूह। भारतीय सेना विश्व की सबसे बड़ी सेना है। भारतीय सेना विश्व की सबसे बड़ी सेना है। सेना शब्द से कई सैनिक होने का बोध होता है या समूह की बात हो रही है। तो देखिए, सेना शब्द क्या है? समूहवाचक संज्ञा है। मैंने जंगल में हिरन का झुंड देखा। मैंने जंगल में हिरन का झुंड देखा। झुंड शब्द से एक से ज्यादा हिरन होने का बोध होता है, इसलिए झुंड शब्द समूहवाचक संज्ञा है। मेरी पूरी कक्षा के विद्यार्थी घूमने जा रहे हैं। मेरी पूरी कक्षा के विद्यार्थी घूमने जा रहे हैं। कक्षा शब्द से विद्यार्थियों का एक समूह का बोध होता है, इसलिए ये समूहवाचक संज्ञा है। आज मैंने अंगूर का गुच्छा खाया। आज मैंने अंगूर का गुच्छा खाया। गुच्छा शब्द से एक से ज़्यादा अंगूर होने का बोध होता है, इसलिए सेना, झुंड, कक्षा, गुच्छा आदि समूहवाचक संज्ञा के उदाहरण है। द्रव्यवाचक संज्ञा। देखिए, जो शब्द किसी धातु या द्रव्य का बोध कराते हैं उसे हम द्रव्यवाचक संज्ञा शब्द कहलाते हैं। जो शब्द किसी धातु या द्रव्य का बोध कराते हैं उसे हम द्रव्यवाचक संज्ञा कहलाते हैं। उदाहरण के लिए देखिए, कोयला ये खनिज पदार्थ है, तेल द्रव्य है, पानी भी द्रव्य है और घी द्रव्य है। चांदी, चांदी यानी सिल्वर, ये एक धातु है। तांबा, तांबा यानी कॉपर। मिट्टी, मिट्टी यानी सॉइल। लोहा, लोहा यानी आयरन। ये सभी द्रव्यवाचक संज्ञा के उदाहरण है। और उदाहरण देखिए बच्चों, मेरे पास सोने के आभूषण है। मेरे पास सोने के आभूषण है। सोना शब्द से किसी धातु का बोध होता है। और दूसरा देखिए, मुझे दाल पसंद है। मुझे दाल पसंद है। दाल एक पदार्थ है जो खाने के योग्य है, तो दाल शब्द द्रव्यवाचक संज्ञा के उदाहरण है। एक लीटर तेल लेकर आओ। एक लीटर तेल लेकर आओ। तेल एक द्रव्य पदार्थ है, तो ये बन गया द्रव्यवाचक संज्ञा का उदाहरण।
गाय का दूध अत्यंत पौष्टिक होता है। गाय का दूध अत्यंत पौष्टिक होता है। दूध शब्द से द्रव्यवाचक संज्ञा का बोध होता है। संज्ञा की पहचान क्या है? कुछ शब्द प्राणीवाचक होते हैं तो कुछ संज्ञा शब्द अप्राणीवाचक होते हैं। कुछ गणनीय शब्द होते हैं तो कुछ अगणनीय होते हैं। तो प्राणीवाचक शब्द, जो शब्द किसी किसी सजीव वस्तु का बोध कराते हैं उसे प्राणीवाचक संज्ञा शब्द कहते हैं। यानी जिसमें प्राण हो उसे हम प्राणीवाचक संज्ञा कहते हैं। उदाहरण के लिए देखिए, लड़का, गाय, रमेश, चिड़िया आदि। लड़का, गाय, रमेश, चिड़िया आदि, इन सभी में प्राण है, इसलिए ये प्राणीवाचक संज्ञा शब्द है। अप्राणीवाचक, अप्राणीवाचक यानी जो शब्द किसी निर्जीव निर्जीव शब्दों का बोध करता है, निर्जीव वस्तु या प्राणी का बोध करता है, तो वे अप्राणीवाचक संज्ञा कहलाते हैं। उदाहरण के लिए मेज, रेलगाड़ी, मकान, पुस्तक, पर्वत आदि। ये मेज, रेलगाड़ी, मकान, पुस्तक, पर्वत, इसमें प्राण नहीं है, ये अप्राणीवाचक शब्द है। गणनीय, जो शब्द जो किसी व्यक्ति, वस्तु या प्राणी की गणना की जा सकती है उसे हम गणनीय संज्ञा शब्द कहते हैं। उदाहरण के लिए लड़का, पुस्तक, भवन, गाय, केले आदि। अगणनीय शब्द, जिसे गणना नहीं की जाता उसे हम अगणनीय शब्द कहते हैं। उदाहरण के लिए दूध, पानी, हवा, मित्रता आदि। तो बच्चों, अब आप संज्ञा को अति अच्छी तरह समझ गए ना? तो गृह कार्य देखिए, उसके पहले ये शब्द देखिए, शेर, परिवार, शिमला, पानी, जवाहरलाल नेहरू, झुंड, ताजमहल, राम, लड़का, पक्षी, सुख दुख, जल, कोयला, गाय, दूध, खुशी। घर, गोलू, बोतल, चूहा, शरबत। तो गृह कार्य देखिए, ऊपर दिए गए शब्द देखिए, उन शब्दों को संज्ञा के भेद के अनुसार अलग कर सितारे में लिखिए। ऊपर दिए गए शब्द देखिए, उन शब्दों को संज्ञा के भेद के अनुसार अलग कर सितारे में लिखिए। तो बच्चों, घर बैठकर पढ़ाई का आनंद लीजिए। धन्यवाद।